Good morning students, how are you? I hope you all are fine. Today we are going to do page number 86. 86 हमें करना है, 1 has been already done for you. The same process you have to do with second till the sixth. Like we have to add 3 plus 5. आपको यहाँ पे इसके अलावा यहाँ पे teeth भी बनाना है. यहाँ पे देखो teeth बने हुए है न? उपर 3 लिखा हुआ है और नीचे 1 लिखा हुआ है तो उपर 3 टीथ बने हुए और नीचे 1 टीथ बने हुए Same thing you have to do in these pictures also यहाँ पे उपर 3 है नीचे 5 है तो you have to make 3 टीथ तो उपर और 5 टीथ नीचे इस टाइप से आपको बनाना है क्योंकि I am just using the finger and I am able to just see the picture because the picture is very small तो आप इसको पॉपर्ली ड्हं से आप बना सकते है तो आपको क्या करना है आप इसमें देखिए कौन सा नंबर सबसे बढ़ा है 5 बढ़ा है और 5 के बाद you have to count it down 5 के बाद क्या आता है 6 7 8 the answer is 8 ठीक है like 4 प्लस 5 5 बढ़ा नंबर है and you have to keep the 5 in your mind and आपको 5 के बाद जो count करना है वो 4 fingers count करना है 5 के बाद क्या आता है 6 7 8 9 then the answer is 9 same process you have to do with 4th 5th and 6 and you have to draw the pictures also ठीक है यहाँ पर आपको T3 के बनाने है okay now we are going to move on second page it is a word problem बिटा ठीक है solve the following story sums draw their images if you feel like under each question अगर आप draw करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर under the question आप draw कर सकते हैं यह वाला जो पारते हैं कीरत saw 3 bugs Ben saw 5 bugs ठीक है कीरत और Ben दो friends है उन्होंने अलग बग्स देखे हैं how many bugs they they see together उन्होंने कितने total bugs देखें दोनोंने मिलके ठीक हैं यहाँ पर लिखा हुआ अलोडी कीरत के 3 bugs लिखे हुए हैं और Ben के 5 bugs लिखे हुए हैं तो we have to add these bugs तो बड़ा नंबर कौन सा है इसमें 5 है ठीक है उसको माइन में रखना है 3 fingers निका लिए 5 की बाद काउन कीजिए 5 की बाद क्या आता है 6 7 8 the answer is 8 and यहाँ पर आप bugs बना सकते हैं ठीक है उपर आप 3 बना सकते हैं नीचे आप 5 बना सकते हैं इस टाइप से bugs भी बना सकते हैं यहाँ पर आप वैसे भी आप count कर सकते हैं पिया has two green frogs and four red frogs how many frogs does she have in all ठीक है पिया जो है एक लड़की है अब उसके पास दो तो green क्लर की फ्रॉक्स है और four जो है उसके पास red क्लर की फ्रॉक्स है तो total फ्रॉक्स इसमें पूछा गया है कि total कितनी है तो four plus two four को आप mind में रखिए two fingers निका लिए four के बाद क्या आता है five and six the answer is six ठीक है like third there are four children in the class after some time four more children come how many children are there now ठीक है यहाँ पर बताया गया है कि four children पहले से class के अंदर दे four बच्चे और आ गए उस class में आप total बच्चे कितने हो गए ठीक है तो four plus four आपको करना है four को एक को वाई में रखिए four fingers निका लिए four के बाद count कीजिए four के बाद क्या आता है five six seven eight the answer is eight in a pond there are five fish ठीक है वहाँ पर five fish है then two more are added उसमें दो more fishes और fish और add कर दी ठीक है how many fish are there in all ठीक है total fish पूछी जा रही है कितनी है five plus two को करना है five को माई में रखना है two fingers निकालना है five के बाद की आता six and seven the answer is seven in last question also यह आपको खुद try करना है खुद एक बाद समझे देपाली saw four ants डेविड saw five ants ठीक है उन दोनोंने four ants और five ants देखे है how many ants did they see together उन दोनोंने मिलके कितने ants देखे है तो वो हमें total करना है तो four plus five यह आपको खुद करना है और answer आप खुद लिखेंगे ठीक है एक और चीज मैं आपको observe करने के लिए कह रही हूं कि जैसे कि आपने यहां पे देखा बक्स लिखा हुआ है यहां एस लगा के many बनाया हुआ है बनाया हुए न तो वैसे ही child का children में plural होता है that means कि many जब हम बनाते है तो children नहीं बहुत सारे बच्चों की बात करते हैं तो children यूज करते हैं ठीक है यहां पे ants का यूज किया गया लेकिन fish के साथ यह चीज नहीं किया गया तो कि fish जो ऐसा word है जो कि singular और plural दोनों में फिश ही करें था गया है जिरेंों में आपर डूटन है जो